पहला प्रश्न है, एक पार्क चतुर्भुज ABCD के आकार का है जिसमें कोण सी बराबर 90 अंश, ए बी बराबर 9 मीटर, बी सी बराबर 12 मीटर, सी डी बराबर 5 मीटर और ए डी बराबर 8 मीटर है। इस पार्क का कितना क्षेत्रफल है? हमने यहाँ पे चित्र बना दिया है। ए बी सी डी इस आकार का कोई पार्क है जिसकी भुजाएं ए बी 9 मीटर है, बी सी 12 मीटर है, सी डी 5 मीटर है और ए डी 8 मीटर है और कोण सी 90 अंश का है। तो हमें इसका क्षेत्रफल निकालना है। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा रचना करेंगे। बी को डी से मिलाएंगे। आइए हम बी को डी से मिलाते हैं। अब जब हम बी को डी से मिलाते हैं तो ये जो चतुर्भुज ए बी सी डी है वो दो त्रिभुजों में बढ़ जाता है। एक है त्रिभुज बी सी डी और दूसरा है त्रिभुज ए बी डी। अगर हम इन दोनों त्रिभुजों के क्षेत्रफलों को निकाल करके जोड़ दें तो चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो चलिए हम इन दोनों त्रिभुजों का क्षेत्रफल निकालते हैं। तो सबसे पहले त्रिभुज बी सी डी का क्षेत्रफल, त्रिभुज बी सी डी का क्षेत्रफल, ये त्रिभुज एक समकोण त्रिभुज है क्योंकि इसका एक कोण 90 अंश का है, कोण सी बराबर 90 अंश दिया गया था। तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने का जो सूत्र है एक बटे दो गुणे आधार गुणे लंब, आधार गुणे लंब। तो एक बटे दो आधार है 12 मीटर गुणे लंब है 5 मीटर, दो छक्के बारह, छह गुणे पांच बचा, छह पंजे तीस, तीस मीटर स्क्वायर। तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल आ गया 30 मीटर स्क्वायर। अब इस वाले त्रिभुज का हम क्षेत्रफल निकालेंगे। तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए इसकी तीनों भुजाओं की लंबाई मालूम होनी चाहिए। तो इस भुजा की लंबाई हम इसी वाले त्रिभुज से निकालते हैं। देखिएगा त्रिभुज बी सी डी जो है एक समकोण त्रिभुज है जिसमें लंब मालूम है, आधार मालूम है, तो पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करके हम ये कर्ण जो है इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज बी सी डी में कोण सी बराबर है 90 अंश, तो इसलिए कर्ण का स्क्वायर बी डी का स्क्वायर, बी डी का स्क्वायर बराबर होगा लंब का स्क्वायर सी डी का स्क्वायर प्लस आधार बी सी का स्क्वायर। 90 अंश के सामने वाली जो भुजा होती है वही कर्ण होती है। तो बी डी हमें निकालना है, तो बी डी का स्क्वायर बराबर सी डी दिया गया है, सी डी है पाँच मीटर तो पाँच का स्क्वायर प्लस बी सी है बारह मीटर तो बारह का स्क्वायर तो बी डी का स्क्वायर बराबर पाँच का वर्ग करेंगे हो जाएगा पच्चीस, प्लस बारह का वर्ग करेंगे बारह गुणे बारह तो हो जाएगा एक सौ चौवालीस। अब जोड़ेंगे तो बी डी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा पाँच चार नौ, दो और चार छः, एक सौ उनहत्तर। बाएं पक्ष में वर्गमूल लेंगे तो आ जाएगा बी डी, तो हमें दाएं पक्ष में भी वर्गमूल लेना पड़ेगा तो आ जाएगा तेरह, तो आ गया तेरह मीटर। ये लंबाई तेरह मीटर। अब ये तीनों भुजाएं मालूम है इस त्रिभुज की, तो इस तरह से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। तो सबसे पहले इसका हम अर्ध परिमाप निकालेंगे। एस, एस बराबर तीनों भुजाओं का योग, तो एक है नौ प्लस एक है तेरह प्लस एक है आठ, और इसका आधा कर देंगे तो नौ तीन बारह आठ बीस, बीस के जीरो हासिल आए दो, दो एक तीन हो गया तीस बटे दो आ गया पंद्रह मीटर। चलिए हम इसको यहाँ पे लाइनिंग कर दें। अब चलिए इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालते हैं। त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल बराबर होगा root S, S minus A, S minus B, S minus C. S आपका आया है, एस है पंद्रह मीटर, पंद्रह माइनस ए, किसी भुजा को आप ए मानिए, किसी को बी मानिए, किसी को सी मानिए। चलिए हम इसको ए मानते हैं, पंद्रह माइनस बी हम इसको बी मान लेते हैं, पंद्रह माइनस सी इसको आठ को मान लेते हैं, पंद्रह गुणे पंद्रह में से नौ गए आएगा छः, गुणे पंद्रह में से तेरह गए आएगा दो, गुणे पंद्रह में से आठ गए आएगा सात। अब चलिए हम इसका वर्गमूल लेते हैं, इसके अंदर जो है सबका वर्गमूल लेंगे तो पंद्रह का गुणनखंड करेंगे, तीन गुणे पाँच लिख सकते हैं, ऐसे छः को दो गुणे तीन लिख सकते हैं, और गुणे ये वाला दो गुणे सात। अब जिसका जोड़ा बनना है उसको बाहर निकालेंगे, नहीं तो वहीं पड़ा रहने देंगे। तीन का जोड़ा बनना यहाँ पे देखिए, दो का भी बनना है तो तीन निकल गया, गुणे दो निकल गया, और ना तो पांच का जोड़ा बनना है ना तो सात का, तो ऐसे पड़ा रहेगा पांच गुणे सात। तो यहाँ हो गया तीन दूना छः रूट इसके अंदर पांच सत्ते पैंतीस, अब रूट पैंतीस का जो मान होता है, छः रूट पैंतीस का मान होगा, आप निकालेंगे जब भाग विधि से तो आएगा five point nine one six, तो उसको लिख देंगे हम निकटतम मान नाइन टू। अब चलिए यहाँ पे गुणा का चिन्ह आएगा, इनका गुणा करेंगे। छह दूना बारह के दो हासिल आए एक, छह नवैया चौवन, चौवन और एक हासिल पचपन, हासिल आए पाँच, छह पंजे तीस और पाँच पैंतीस, तो आ गया पैंतीस दशमलव पाँच दो इतना मीटर स्क्वायर। तो दोनों त्रिभुजों का क्षेत्रफल निकल चुका है। अब पार्क, पार्क है ए बी सी डी का क्षेत्रफल तो बराबर होगा त्रिभुज बी सी डी का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज बी सी डी का क्षेत्रफल आया था तीस मीटर स्क्वायर प्लस त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल आया था पैंतीस दशमलव पाँच दो, पैंतीस दशमलव पाँच दो मीटर स्क्वायर। अब जोड़ेंगे जीरो और पाँच, पाँच हो गया, तीन और तीन छः हो गया, दशमलव के इधर पाँच दो, इतना मीटर स्क्वायर ये लगभग में आएगा। क्यों लगभग में आएगा? क्योंकि जो रूट पैंतीस का मान आया था हमने यहाँ दो अंक तक लिया है और सारे अंक इसमें हैं, तो गुणा करेंगे तो यहाँ पे जो मान आएगा पैंतीस दशमलव पाँच दो के अलावा और कुछ आएगा, तो इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे पैंसठ दशमलव पाँच दो मीटर स्क्वायर इतना लगभग। तो ये आपका उत्तर है।